नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Mr Autohub के एक और फ्रेश वीडियो में। आज हम आए मारुति सुजुकी के शोरूम में। मैं आपको आज दिखाने वाला हूँ मारुति की तरफ से आने वाली बहुत ही बेहतरीन कार, जो कि है मारुति सुजुकी celerio 2022 वेरिएंट। तो चलिए आप उसका फ्रंट फेशिया देख सकते हैं। यह है इसका कुछ ZXi variant, आप इसमें देख सकते हैं कितना फ्रेश लुक इसमें प्रोवाइड करा गया है। तो चलिए हम लोग बात करते हैं आज हम लोग कार के बारे में, आपको फुल डिटेल्स में प्रोवाइड की जाएगी, क्या features में प्रोवाइड करे गए हैं एंड जो पहले जो celerio आती थी उसके मुकाबले में मारुति ने इसमें क्या क्या चेंजेस किए हैं। तो आइए हम लोग डिटेल में बात करते हैं कार के बारे में।
तो शुरू करते हैं इसके हम लोग फ्रंट प्रोफाइल से। तो बढ़िया सी ग्रिल आप देख सकते हैं जिसमें क्रोम इंसर्ट्स के साथ लंबी स्ट्रिप्स प्रोवाइड करी गई हैं एंड जो इसका हेडलाइट्स है वो हैलोजन बेस्ड आती हैं। नीचे आपको फॉग लैंप्स नहीं मिलती हैं, आप after market fog lamps place करवा सकते हैं। ये है इसका ZXi variant जिसकी कीमत है छः लाख तिहत्तर हज़ार रुपये ऑन रोड लखनऊ में। इसका जो कंपटीशन है Tiago, Punch, Ignis, WagonR, Santro and जो ORVM है उस पर आपको टर्न टर्न इंडिकेटर्स देखने को मिल जाएंगे। इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल्स हैं, फोल्डेबल्स नहीं आते हैं।
कार की लेंथ है छत्तीस सौ पंचानवे, विड्थ है सोलह सौ पंचानवे, हाइट पंद्रह सौ पचपन एंड व्हील बेस चौबीस सौ पैंतीस एम एम का प्रोवाइड करा गया है। ग्राउंड क्लियरेंस भी आपको सत्तर, एक सौ सत्तर एम एम की मिल जाती है। फ्यूल टैंक कैपेसिटी बत्तीस लीटर की इसमें मिलती है। ओवरऑल जो Mileage की बात करें इसकी तो पच्चीस पॉइंट टू KMPL का Mileage ये प्रोवाइड करती है कार, मतलब कि CNG के आसपास ही आपको पेट्रोल में Mileage देगी। CNG और पेट्रोल की दोनों की कीमत सेम ही हो गई है यूपी में। ऊपर की साइड में बैक में आपको washer, high mounted stop lamp, wiper, defogger देखने को मिल जाएगा, celerio की बैजिंग भी। एंड यहीं पे आपको जिस टेल लाइट्स इसकी आप देख सकते हैं जो कि फुल्ली हैलोजन्स में आती हैं। नीचे रिफ्लेक्टर मिल जाता है जिसमें रिवर्स पार्किंग सेंसर भी प्लेस करा गया है। लेफ्ट साइड राइट साइड दोनों में आपको reflectors and reverse parking sensor देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं सुजुकी की बैजिंग देखने को मिल जाएगी एंड छोटा सा लीवर दिया है जिससे आप टेल गेट में एंटर कर सकते हैं। कुछ साइड से लुक आप देख सकते हैं कार का, ऊपर कोई रूफ रेल्स नहीं आती हैं। चलिए एंटर करते हैं हम लोग इसके बूट स्पेस दिखाते हैं आपको कितना मिलता है। तो इसमें आपको 313 लीटर का मैसिव बूट स्पेस मिलता है जो कि डिसेंट अमाउंट का है एक, एक हैचबैक के लिए। नीचे आपको सेम साइज़ का टायर देखने को मिल जाएगा जो कि आता है चौदह इंच का, एक सौ पैंसठ बाई पचपन एम एम का। एंड जो इसका आप कई सारा एरिया देख रहे होंगे, पार्सल ट्रे भी इसमें आपको पीछे प्रोवाइड करी गई है जो कि अच्छा है। मतलब ZXi variant से आपको काफ़ी सारे features एड ऑन मिल जाते हैं। तो चलिए अब हम लोग बात करते हैं कुछ इसके साइड प्रोफाइल से। तो पहले के मुकाबले लुक्स काफ़ी ज़्यादा इन्हेंस कर दिए गए हैं। ऊपर के साइड में आपको एक एंटीना देखने को मिल जाएगा। एंड वही बात करें कुछ इसके की के, तो जैसे दस साल पहले की आती थी सेम वैसी ही की मारुति वाले अभी भी चला रहे हैं। सेंट्रल लॉकिंग मिलती है की वाली, लॉक अनलॉक्स के बटन इसमें आपको देखने को मिल जाएंगे एंड एक सुजुकी की बैजिंग। तो चलिए हम लोग चलते हैं कुछ कार के अंदर और इसका इंटीरियर दिखाते हैं। तो आप देख सकते हैं कितना बड़ा डोर इसमें मिल जाता है, फुल्ली ब्लैक कॉम्बिनेशन में इसका डोर प्रोवाइड करा गया है। एंड वह अगर कुछ बात करें इसके डोर्स में तो इसमें आपको एक लीवर प्रोवाइड करा गया है एंड कुछ यहाँ पे हैंड रेस्ट की स्पेस, बॉटल होल्डर की स्पेस एंड स्पीकर की प्लेसमेंट मिल जाती है डोर पे, बाकी ज़्यादा कुछ नहीं दिया गया है। वहीं नीचे आपको फ्यूल लिड ओपनर की स्पेस, यहाँ से आप ओपन कर सकते हैं इसका बूट। यहाँ पे हेडलाइट एडजस्टमेंट का बटन दे रखा है। तो ये आप देख रहे हैं इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, जो कि इग्निस में भी सेम ऐसा ही इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर प्रोवाइड करा गया है। वहीं अगर बात करें तो यहाँ पे आपको आइडल स्टार्ट स्टॉप का बटन देखने को मिल जाएगा एंड ये है ओ आर एम एडजस्ट करने के लिए बटन, जिसकी प्लेसमेंट मुझे अच्छी नहीं लगी, मतलब यहाँ पे नहीं देना चाहिए था। लेफ्ट साइड में स्टीयरिंग पे म्यूजिक के कंट्रोल्स मिल जाते हैं, सिल्वर फिनिश का यूज़ देखने को मिल जाएगा स्टीयरिंग पे। एंड वही बात करें तो स्टीयरिंग इसका टिल्ट एडजस्टेबल आता है, टेलीस्कोपिक नहीं आता है। प्लस यहाँ से आप ट्रिप मीटर्स एडजस्ट कर सकते हैं। अगर एसी वेंट से बात करें तो काफ़ी अच्छी है इसकी प्लेसमेंट, और उसमें जो सिल्वर सिल्वर फिनिश का यूज़ करा गया है वो भी बहुत ही बेहतरीन लगता है। टू डिन का म्यूजिक सिस्टम आपको इसमें मिलता है, चार स्पीकर की प्लेसमेंट मिल जाती है एंड आप इसमें यूएसबी कनेक्ट कर सकते हैं, ब्लूटूथ से भी चला सकते हैं। प्लस यहीं पे भी आपको प्लेस मिल जाएंगे इसके विंडो के कंट्रोल्स, शीशे अप डाउन करने के लिए। I S R S का एयरबैग आप हाउसिंग देख सकते हैं एसी की कितनी बढ़िया दी गई है। प्लस ग्लव बॉक्स भी आपको डिसेंट साइज का देखने को मिल जाता है। वहीं अगर एसी की बात करें तो एसी आपको इसमें नॉर्मल मिलती है, मैनुअल वाली। बारह वोल्ट का पावर सॉकेट नीचे एंड थोड़ी सी स्टोरेज स्पेस, दो कप होल्डर की स्पेस एंड गियर लीवर भी आपको फुल्ली ब्लैक में देखने को मिलेगा। पाँच स्पीड का मैनुअल गियर इसमें आता है, ऑटोमेटिक वाला भी वेरिएंट इसमें आता है। I R V M आपको मैनुअली एडजस्ट करने पड़ेंगे। ऊपर बूट कैबिन लैम्प दे रखी है एंड जो वैनिटी मिरर भी आपको सन वाइजर में देखने को मिल जाएगा को पैसेंजर साइड पे। बाकी सीट में आपको एडजस्टेबल हेडरेस्ट नहीं मिलते हैं, नॉर्मल सी सीटिंग मिल जाती है ब्लैक फैब्रिक के साथ। कुछ नहीं अच्छी है, मतलब सीटिंग की फैब्रिक है ऐसा छः लाख के कार के हिसाब से मुझे थोड़ी सी डाउन लगी, मतलब थोड़ी और भी इंक्रीज कर सकता था मारुति, मगर आप जनरली जानते हैं मारुति क्या सर्विसेज प्रोवाइड करता है सेफ्टी को लेके। तो चलिए अब हम लोग बात करते हैं कुछ इसके सेकंड रो की, कैसा कंफर्ट आपको इसमें मिलता है मारुति की तरफ से। तो इसका जो ग्लास है एरिया वो काफ़ी बड़ा एरिया है। प्लस इसमें आपको सिंपल सा जैसा फ्रंट डोर मिलता है सेम वैसा ही आपको सेकंड रो में भी डोर वैसे देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आपको मिल जाते हैं जिसके पावर विंडो के कंट्रोल्स, रियर एसी वेंट इसमें नहीं प्रोवाइड करे गए हैं। एंड आप जो सीट की कुशनिंग देख सकते हैं तो काफ़ी अच्छी इसमें कुशनिंग प्रोवाइड करी गई है। एडजस्टेबल हेडरेस्ट इसमें भी नहीं आते हैं एंड ना ही कोई इसमें आर्मरेस्ट इसमें आपको प्रोवाइड करा जाता है। लेग रूम हेड रूम आपको डिसेंट साइज का मिल जाता है। कार में आपको कोई भी कमी देखने को नहीं मिलेगी स्पेस के मामले में, प्लस features एंड सेफ्टी के मामले में थोड़ी कमी देखने को मिल सकती है, क्योंकि आप जानते हैं कि मारुति की सेफ्टी कैसी रहती है। यहाँ से आप इसका बोनेट ओपन कर सकते हैं एंड अब आप एंड अब हम आपको दिखाएंगे कि इसमें कौन सा इंजन आपको मिलता है। तो इसमें आपको मिलता है के सीरीज़ का एक लीटर का पेट्रोल इंजन, जो कि प्रोड्यूस करता है छियासठ बी एच पी की power and eighty nine N M का टॉर्क, जिसमें Mileage क्लेम है वो है twenty five point two K M P L की, जो कि बेस्ट इन क्लास Mileage है हैचबैक्स के सेगमेंट में। तो इसी वजह से ये कार बहुत ज़्यादा मानी जाती है एंड पहचानी जाती है। एंड जो इसका इंजन का रिक्वायरमेंट है वो तो नेक्स्ट लेवल मारुति का हमेशा से रहा ही है। तो ये था कुछ रिव्यू हमारा celerio को लेके। आप हमें कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपको रिव्यू कैसा लगा एंड क्या आप इस कार को परचेज करना चाहेंगे एंड प्रीवियस जनरेशन के कंपैरिजन में आपको अब ये नई वाली कार कैसी लगती है। सो, धन्यवाद एंड वीडियो को लाइक ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें एंड सब्सक्राइब करें चैनल को।